यह पार्टी सोनिया और डॉक्टर शेखर ने अपनी शादे की खुशी में दिए वैसे भी सोनिया को ऐसी पार्टियों का बड़ा शौक है उसके दोस्त सब नामी कलाकार है यह धीरच है रंगमंच का माना हुआ कलाकार यह गायक है प्रदीब बात-बात में मजाक्ये वगर नहीं रह सकता असीम एक माना हुआ चित्रकार आजकल एक बड़े होटल में इसके चित्रों की प्रदर्शनी लगी हुई है यह स्वामिनाथन यह भी एक होनहार बेंटर है और यह जगमोहन अमीर माबाप का बेटा भारतियता और प्राचीनता का टच्च हर बात में देखना चाहता है यह दॉक्टर शेकर की दोस्तों का मजभा है यह सभी यहां के एक सरगारी अस्पडाल में एक साथ काम करती है अश्वार का दो थाल मुफ यू हाँ थाल मुफ ने शेकर का चेयर अगोर से देखा है उम्हें खास बात है है ना अरे खास बात नहीं होती तो तुम्हारी जाशी शानदार हस्ती उसे शादी क्यों करती हाँ? हाँ, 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 सोन्या, हाँ, आज तुम इस ड्रेस में बिल्कुल गुल महर की पेड जैसे लग रही हूँ तांक्यू वेरी माच, इनो असीम, शेकर से मेरी शादी कैसे हुई, तुम्हें तु याद होगा प्रदीप, डैडी जब बीमार पड़े थे, तो डॉक्टर शेकर ने उनके खुब देख भाल की, डैडी कुजर जाने के बाद भी इनका आना जाना रहा, और एक दिन, इनने श और एक से देखो, आर में आगया है चहरा, मैं उन्ही याँ बलाती हो, शेकर? Yes, darling? जरा यहाँ हो ना, मेरे दोस्ट तुमसे मिलना चाहते है Excuse me? यह मेरा फेबरेट आटिस्ट हा? My husband Hello, my husband Hello, nice meeting you Hello, my husband अच्छो, रख्राइब यह बताएए कि हमारी भावी जी कैसी है? Oh yeah, she's fine fine, fine तुम्हें पता है, देवदत मैंने एक ऐसी लड़की से शादी की है कि इसे मैं बहुत- बहुत- बहुत त्यार करता हूँ और इसलिए, अभी मैं घर जाते है आपके सर बवल के बाइट तुम अपने ही घर में चोरो की तर आने लगे हैं ना क्योंकि इस घर का माले कब कोई और हो गया है इसलिए अच्छे ये बाता आओ ये पैंटिंग तुमें कैसे लगी ये पैंटिंग बता सकता हूं लेकिन एक शर्थ पर वो क्या इसका मतलब समझा दो तुम्हारी सेंस अफ यूमर काफी अच्छी है इंटेलिजिन भी हो पर एक कमी जरूर है चलो वो भी बता दो वो भी हम दूर कर देंगे आर्ट और आर्टिस्टों में तुमें कोई दिल्चस्पी नहीं ना तो तुम पैंटिंग और लिट्रेचर में इंटरेस्ट रखते हो और नहीं तो संगीत और थेटरों में बहुत बुरी बात है क्या करूं सुनिया मेरा सारा समय नेचरल साइंस और मेडिसिन में गुजर जाता है तुम्हारी आर्ट की दुनिया में जाने का मौका ही नहीं मिलता इही तो कमी है आप में क्यो इसमें कमी आ है। देखो, जिस तरह मुझे, आर्ट और आॉर आटिस्टों के बारे में कुछ पता नहीं, उसी तरह तुम्हारे दोस्तों को मैडिसिन और डॉक्तरों के बारे में कुछ पता नहीं, मुझे कुछ कमी नजन नहीं आ रहे। फिर भी शेखर, अगर तुम डॉक्टर होने के वज़ा है, एक बहुत बड़े आर्टिस्ट होती तो, तो क्या होता, मुझे दुख्यों होती, एक नाक होता, दो पैर होते, बस, कलेजर होता, और ने, आर्ट होता, बलाने, इक कलेजर होता, तोर दिया न, अब खुश हो गयो सोरी, मैं इसे ठीक कर दूँगा, प्रॉमिस, हर शनिवार को सोनिया के घर पर बड़े-बड़े कलाकार मिलकर बैठती, और ये एक नियम सा बन गया था, सोनिया भी कमाल की लड़की है, अगर वेकी आर्ट में तवज्य देना, तो वो घुशदब की कलाकार बन सकती है, देखिए, मैं भी सोच रहा था, देख, ये भी कला है, कलाकारों को प्रेना देना, और उनकी जिंदगी में हर तम हावा का एक ताजार जोकला है रखना, नह सोनिया, मशूर और नामी कलाकारों की संगत में रहना स्यादा पसंद करती है, अगर जोचा, ये खुर्दरे हाथ, एक मलीका के बिलोरे हाथों तक पहुचे, ये लब, ये लब जो आज तक जमी चूमने के आदी थे, एक मलीका के नरम होटों तक पहुचेंगे, अरे वा, राजय सुल्तन के डालग है न, दुश्मनों की चाल तुम समझ सकते हो, पर दोस्त की नहीं, दुश्मन की आयरी साफ जाहिर होती है, पर दोस्त की नहीं, इसलिए अक्सर वही लोग दगा देते हैं, जिन्होंने वफा प्रादारी का हल्फ उठाए हो, बहुत अच्छे, क्या बात है, क्या बात है, यार इस बार खंडाला वर्कशॉप में, ट्राइबल कल्चर पर ज्यादा कॉंस्ट्रेट करेंगे, उनके गहने, उनके घर, उनके कपड़े, और यहां तक के, उनके रहन साहन को भी अगर हम प एक रिद्म है उनके लाइफ में उनके लाइफ में, एक संपूर्न जिंदेगी जीते हैं वो लोग, और दुसरी तरफ हम लोगों की जिंदेगी में सब सहलियत है, फिर भी अधुरी सी लगती है, है ना, आदी वासी हमसे ज्यादा अच्छे कलाकार होते हैं, उन लोगों के पास ना तो कोई कलर, ना कोई ब्रश होता है, मगर फिर भी उनकी कला में इतना जादू होता है, कि आदमी देखते ही रह जाए, इस बार तो मैंने खंडाला का वरक्शॉप किया है, अगली बार झाल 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 करते हैं काईसे तभी यह थेंके? अरे ज्यादा परेशान होने की दुरोद नहीं ऐसे चोटे मोडे इंफेक्शन तो हम दॉक्टरों को हुआ ही करते हैं अगर इतना छोटा मोटा होता तो आप इतने दिन दाग घर पर बैचनी ही होते हैं अरे गबराई अमद भावी जी देखना आप डॉक्टर साब बहुत जल्दे ठीक हो जाएंगे दो दिन पेले एक उपरेशन करते वक्त मेरे हाथ के उली कड़ गई थी उसका इंफेक्शन तो इससे भी ज़्यादा खतरना को था जाता बाते बनाने के जुरूएत नहीं अलाम किजिए और इसका देहन रखे असीम सावाई है हाँ असीम सावाई है ओ अलो अश्यम इतने दिनों से तुम स्टूड़ के नहीं आएंगे शेकर कित अब्यत चीक नहीं थी हाथ ठीक है वो मैं सोच रहा था बता नहीं क्या बात होगी है यह पेंजिज मैंने खत्म करती है केसी रही गुड़ वेरी गुड़ आखिर तुमने यह बनाई ली लेकिन इसमें थोड़ी कमी रह गई है नमनमी यह जो उट यह जो रंग है बहुत तो नहीं दो यह इस आदमी का एक्सक्रेशन एक्सक्रेशन है नहीं और यह जो पहार है यह ब्राउन रंग शायद तुम्हें बहुत जादा पसंद है अच्छी एस तो करट मैं रेकुछ ऐसी सोच रहती जुनो वो जो खंडाला वर्क्शॉप का प्रोग्राम उपका है ना बिलकुल बढ़ नहीं करोगी परसबल अच्छा मैं चलता हूं आप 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 सर आप अभी तक घर ने गए आजकर आप ज़रूरत से ज्यादा ही काम कर रहे हैं देवदर्द तुम्हारी भावी खर पे नहीं इसलिए अस्पताल में काम करके हम अपना जीब हहला रहे हैं क्यों नहीं वो खंडाला इसी पेंटिंग के बरक्शॉप में फंदरा दीन हुए उने गए और दूसरे पंदरे देन अभी वाकी नहीं आने के यह तो बड़े जुन की बाद है हमारे दिल से पूछव हम पर क्या गुजर रही है तो डॉक्टर साब आप एक काम क्यों नहीं करते हैं हम भवी से मिलने तो चार दीन खंडाला ही चले जाए यू इडियट स्टुपड फूल यवाद तुने परेले को नहीं बताई हम हम लगिन अभी आप नहीं आजारे खंडाला अभी को नहीं है अभी को लाइस टाइम होगा है खाना ठाकर ही जाहिए अब तो लंच में उसी के साथ लंगा यवी ठीकन उसकी पसंद की दूचार चीजे खरीद नहीं वो खरीद कर मैं वहाँ पहुँच जाता हूँ समझे बढ़े बढ़े यह प्रांव कि अबपम कि सख्सक्राइद ल॒बए कि अए दूर जाए कि अदे खाल वर्कें आतलें अदुच्छ साम में समय को अजगते हैं रहुत रहा हो कि अप सुन्य का है? पहार गये लेकि आप कि अई के लिए वस लो अदुच्टीम कालर फुल वरी वरी ले वरी कि लुटन औरंज, रैड, वो लोग जो मिक्स करते हैं कितना अचा है। एक बात उनौर किसे हैं, वो जो लकणी के आज़ार बनाते हैं, ना.. चेशेटें जासा हैं, जासा हैं.. वो रुखले वेड़ा.. जासा है.. शेकर्ण.. अजो लकणी से वो लोगणी जासा है.. एक कितना सूसे कि प्राइज सेप्रीज सॉप्राइज! इतनी दिर ऐसे लिए आए है कि मैं यहाँ पहले की रिह झिल है ! तुम तो जानते है हो काम से बुर्सटी का मिलती है मुझे बॉट अच्छा हुआ कि तुम आ गये तक प्रवक्त तुमने पता है तुमने के अच्छë आपनी हो तुर। ऐसवाग्ब नहीं त्कमे अधर। इस वाक्षिस थी जिए तुमने मुझ पर एक बहुत बड़ ऐसां कि एक्स ऑगिए के स clip मलेके अठीक है। मदद कैसी मदद एक मुसीबत में फर्ज गई हूं क्या मुसीबत यह जो कॉटेज है ना इसके माले के मिस्टर पींटो कल उनके बेटी की शादी है वह अच्छा वालन बजाता है हम सब लोगोंने प्रॉमिस किया है उसकी शादी अटेंड करेंगे पर एक प्रॉब्लम है क्य अच्छा बापा मैं कल सुभा जाकर ले आऊँगा बस कल सुभा तुम आभी चले जाओ ना अभी हां देखा अभी निकल गए ना तो ना बजे तक तुम घर पहुंच जाओगे और सुबाट बजे निकलो गए तो यह आट बजे तक पहुंच जाओगी क्या हुआ अगर चित्र बनेगा प्लीज तुम मेरे ले इतना कर दो प्लीज अच्छा बापा ला दोगी हां यहां तुम्हें बेच तुम्हें मुझे बुरा तो लग रहा है आज अगर तुम्हें रहे जाते हैं तो मुझे बहुत खुश्य होगी ऐसी कोई बात नहीं तुम्हारी लिए खाना लाया था तुम्हें खाल लेना असीम यह लो सब्सक्राइब यह आस्मान यह महक के फूर पंचियों की सुरीली आवाजें और दूर दूर तक पहली गन्नी जाडियां एक ही चीज़ की हमें याद दिलाती हैं कि हम कुछ भी नहीं वह पाने पर पेड़ों के साय देख रहे हैं वह खाब हैं जब रात उत्रेगी तो सब कुछ उसमें डूप जाएगा वह खाब भी हम भी मैं भी तुम भी कि मुझे अंदर में नहीं डुबना है मुझे तु पंची के तरा बहुत उचा जाना है तुम्हारी रगड़ में जिंती के लिलला कहा से आया है जब तुम्हारी तरह देखता हूं तो जीने कुछ जहता था सोनिया मेर परी वाज़ा आइनीच हो आओ हम दोनों एक दूसरे को चला ढले नहीं मुझे इस तरह की बाते मत किया करो तुम जानते हो के मैं शादी होदा हूँ शादी इस वक्त हमारे बीच में शादी की बात कहां से आ गई है यहां हम अकेले हैं दो अकेले इस वक्त हमारा क अधित नहीं है यह सारा महौल हमें एक दूसरे में टूबने के लिए मजबूर कर रहा है आओ नहीं नहीं मुझे छोड़ दो तुम जाओगी तो धी में पदमों से आती हुई रात और मेरे अंदर की उदा से मुझे खा जाएगी तुम मुझे वो चंद लामे दे दो प्रीज लिप में लिफ सौनिया प्रीज मुझे एक पल दे दो सर्फ एक पल अरे यह तुमने क्या का टाला मुझे अपने हादों बपरोसा नहीं रहा है इतने बड़े आर्टिस्ट होकर तुम्हें ऐसी बाते कर रहे हो मुझे बादलों से भरा हुआ आस्मान चाहिए इस चमकीली धूप में मेरा मुझ खराब कर दिया तुम्हारे पास एक ऐसा स्केच भी तो है जहां पहारों पर बरफ है आस्मान पर बादल नहीं चारों तरफ धूपी धूप है तुमने यह कैसे समझ लिया कि जो तुम मैं वहीं पेंटिक बनाऊंगा इस एक हाफ्ते में तुम कितने बदल गए हो है मेरे दिल की हालत का अंदाजा लगाती तो तुम्हें पता चलता जब मुझे अपने काम पर भरोसा नहीं रहा तो कृडिस क्या कहेंगे मुझे लगता है हर चीज मेरे खिलाफ एक सर्जिश कर यह सब बहने है मुझे दूर हटने के तुम रोचर मुझे और भी परिशान कर रही हो रोने के लिए मेरे पास भी हजार कारण है मैं अपने आपको समान लेता है मैं सब जानती हो मैं जानती हो तुम्हारी असली कारण कि आप तुम मुझे तंग आ चुके हो मैं क्या इत्त कि तुम मेरी बज़े से, मेरे प्यार के बज़े से, सब के समने शर्मिंदिगी महसूस करते हो, मैं तुमसे एक ही बात आता हूँ, तुम अकेला छोड़ दो, मेरी परिशानियों को मत बनाओ, तुम यहां से चली जाओ, मैं चली जाओंगी, लेकिन तुम का सम्खाओ, कि तु मेरा? मार क्यों ने देते तुम मुझे? चला दो मुझे, चला। मैं से हरकालों के, बज़रे मुझे क्या होगा? मयर चाओंगे! प्रुपय भेज रहा हूँ, जल्दी आजाओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, तुम्हारा शेखर अजाओ, अजाओ, तुम्हारा शेखर वर्क्शॉप छोड़कर अपने घर की और रवाना हुई सुनिया के दिल और तमाग में एक तनाव चल रहा था जो कुछ उसने किया क्या वो सही था क्या अपने ही घर में फिर से उसे वही प्यार का था सागर दुनिया के महान कताकारों की जुनी हुई बेहतरीन कहानिया हर कहानी इंसान और इंसानी समाज की एक सची तस्वीर ऐसी तस्वीर जिसे समय की धूल भी धुंदलान जगी आज की कहानी का शीषक है बहुत देर करती लेखक एंटन चेकाउफ की कहानी दे ग्रास होपर का समापन भाग डॉक्टर शेखर और सोनिया की खालखी में शादी हुई है शेखर एक सरकारी अस्पताल में डॉक्टर है और अपना काम पूरी लगन से करता है सोनिया को विभिन कलाउं से बहुत लगाव है और उसके सारे मिलने वाले भी मशूर कलागार है सोनिया डॉक्टर शेखर को भी एक बड़े और मशूर आतमी के रूप में देखना चाहती है भी डॉक्टर शेखर से बेहवत प्यार करती है लेकिन एक दिन आर्टिस्ट केंप में मशूर आर्टिस्ट असीम के बढ़ते हुए कदमों की तरफ सुनिया जुक जाती है वो चाहती है कि असीम सिर्फ उसी करह है लेकिन असीम को अपनी कला से ज्यादा लगाव था इसी वजह से आए दिन इन दोनों में जगड़े होने लगे और फिर एक दिन असीम की बेरुखी से सुनिया वर्क्शॉप छोड़कर अपने घर की और रवाना हुई सुनिया के दिल और तमाग में एक तनाव चल रहा था जो कुछ उसने किया क्या वो सही था क्या अपने ही घर में फिर से उसे वही प्यार उतना ही प्यार नसीब होगा मधू साब घर में हैं यहाँ सुनिया शेखर सुनिया क्या हो है सुनिया उदास होगे मेरे बगैर मैं मैं तुमे कुछ बताना चाहती हूँ हम बताओ मैं हाँ शेखर हम आगी से कभी इस तरह घर से दूर तुम से दूर मैं नहीं चाओगी शेखर मैं नहीं चाओगी सुनिया घर लोटने पर भी सुनिया और असीम मिलते रहें लेकिन असीम को यह मनजूर न था कि वो अपना सारा वक्त सुनिया का साथ गुजारें क्या बात है सुनिया तुम लोग आदिवासियों के बस्ती में जाकर उनका रहन सान अपने पेंटिंग में उतारना चाहते थे ना उसमें सफलता मिली सुनिया दालिंग, आपने में अपना रही है नीद आ रही है गुद नाइट आहिस्ता आहिस्ता डॉक्टर शेखर को इस बात का अहसास होने लगा के सुनिया उसे अंधेरे में रख रही है वो उसकी आँखों में चांकने से डड़ता है जैसे जैसे खुद उसने कोई गुनाह किया हो सुनिया के साथ घर में अके लिए रहना मुश्किल हो गया अब वो अक्सर अपने दोस्त डॉक्टर देवदत्त को घर ले आता और अपना सारा समय उसके साथ बिताता उधर सोनिया अपने लिए कोई रास्ता तै नहीं कर पा रही थी उस सुभाई ये सोच कर उठती ये भी तो सच है कि असीम एक महान कलाकार है थोड़ी देर के बाद सोचने लगती कि असीम के कारण ही उसका पती डॉक्टर शेखर उससे दूर हो गया है उसे ये भी ख़याल आता कि असीम ने आज तक जो अच्छा काम किया है उसकी प्रेहरना से किया है अगर वो असीम की जिंदगी से निकल जाएगी तो उसकी कलाप हीइ़ा जाएगी उसका बढ़ नकसान हो जाएगा और यह सब सोच कर वो घर से निकलती और असीम के स्टूडियो पहुंचाती तुम्हें आसंतर चित्ति बनाई ना? सबसे बड़े आई ए यह है मुझे इस बात का किसी को पता नहीं चलेगा कि यह जित्र बनाने के पीछे कौन से पहना थी तुम उसे दूर क्यों जा रहे हो में सत ऐसा महत करो I love you I love you and you love me No Sonia, Sonia please No देखो कुई है हाए से हाए सोदेगा आव अजब हाए, बोलो मेरा काम काहं तख पांचा तुम्हारा आओ, तुम्हारा रहाओ तुम्हारा काम तुम्हाने करती है तुम्हेः बैठेगा वहाँ थी अब करें। देखो, Sonia, तुम मिधनी अपनाँ, मत रोकरो तुम ने तुम भूजे कहाने रख़गा आप जारी हूँ आज रात को अगर खाना कहने के नहीं याया तुमे तुमे तुमें मेजेर कहलोगी अब मैगाद मैं किसी काम से इस तरह आए था सोचा तुमसे मिलता चलूं अच्छा मैं चलता हम अरे खाना नहीं खाऊगे नहीं जल्दी है जल्दी थी तो आए क्यों तुमने बुलाया तुम्हें आया अच्छा जब आगे हो खाना खाकर चाओ साल, सृन, सृन, सॉन, आउ प३ह बैठो, ऐसा मत करो वाफ वह बैठो मुझे मालुम है तुम्हारे ये जल्दी जना बी एक पहना है और ये तुम मुझे गुसा ढिखा रहे हो नाँ गुसा दिखा रहे हो ना उसक्छा हो फाक्ता है मैंने कहा आ मुझे जाना हैday ् अच्छा बाबा जाना है तो जाओ तौ। तुम क्या समझते हो आधो मैं तुम्हारे बगंची नहीं सकती जी सक्ती हो तो जहर खाले की धंकी क्यों देती हो Aasim प्लीम बचब करो मिरे साथ ऐसा तुम्हें मालूम है मैं तुम्हारे बगर्ची नहीं सकती तुम मजे छोड़ोगी यह नहीं कहा जाओगे एक खास दोस्त मेरा इंतजार कर रही है अब तो मजे उसके साथ खाना भी खाना होगा चोड़ो चोड़ो मैं चलता हूँ तुम क्यों रोगी हो सुन्या असीम ने कुछ कहा देखो तुम इस तरह रोगी तो सब लोगों को पता चल जाएगा सुन्या तुम भी ये मेरे हाल पर चोड़ोगा मैं जा रही हूँ इतनी राद करे कहा जा रही हूँ सुन्या असीम है? नहीं आने वाला है? बता नहीं का सफ़ी हूँ पही रही का सुन्या आना का कुछ का का ज़सी हूँ इतना का रही यो तुम आने आए दिन सोनिया के इस रवेये से डॉक्टर शेखर सोनिया से और दूर हो गया अब वो अपना सारा वक्त मेडिकल रिसर्च में बिताने लगा दुखिस अखल तो टारसाब अग्राइशिस का अफно दॉरत शेखरिया 92 अखेवvasive आपका थिसस अएक्सरी अखल गया सबिते हाए और है ब़ग बगार्पर को तर्व और भी ग्रम्रार के से लिए specially इजलिए तरो इसी की दुम मोगवर्कर के साहथ आइए नेऊ सुनिया कहीं बाहर जा रही है वो हाँ वो देर हो गई है सुनिया मैंने जो थिसिस सब्मिट की थी वो एक्सेप्ट की गई है हाँ देखो बोर्ड की और से मुझे कमेंडेशन लेक्टर भी आया है आज हॉस्पीटल में डॉक्टर्स और दीन ने चारों और से मुझे घेर लिया देखो कितने सारे टेलीग्राम साहे हैं मुबारकबादी के तुम सुन रही हो ना मुझे डॉक्टरेट मिल गया है सोनिया और हो सकता है कि इस साल विदेश में होने वाले सर्जन के कांफरेंस में मैं भारत की और से प्रतिनी जीत्व करूं तुम तुम सुन रही होने सोनिया डॉक्टर शेखर को अपनी काम्याबी की इतनी खुशी थी कि अगर सुनिया उसमें शामिल हो जाती तो उसके सारे गुनाह माफ करते था मगर सुनिया ने उसे ये मौका नहीं दिया डॉक्टर शेखर अब सब कुछ भूल कर अपना सारा वक्त अस्पटाल में गुजारने लगा एक शाम डॉक्टर शेखर के पास एक खतरनाक केसा आया एक बच्चे को डिफ्टीरिया हो गया था और उसका फॉरन इलाज करना बहुत जरूरी था अपने अंदर की निराशा ने डॉक्टर शेखर से सतर क्रहने की शक्ति छीन ली थी बच्चे का इलाज करते हुए उसे भी इंफेक्शन हो गया तुम होस्पिटर लेगे? नहीं है अज कुछ तबे ठीक नहीं इसलिए कोई जादा तक लिफ तो नहीं? नहीं नहीं मैंने तीमदद को बुलाया वह भी आता हुए Sonia? आओ यह से गुजर रही थी, सोचा मिलती चलो अच्छा क्या? क्या ख़वर है? मैं तरसल मैंने तुम्हे अपनी बनाई हूई पेंटिंग दिये थे लो एक बात करो Sonia, बुरा नहीं मानना तुम्हें किसी एक आप में अपने आपको दूब दोना चाहिए ना तो तुम्हें पेंटिंग में ठीक से दिलचस्पी लेती हो ना संगीत में, ना एक्टिंग में इसका नतीजा है कि आज तुम किसी चीजमें भी अपना माग नहीं बना पाए तुम यहां एको नहीं थेरा, मैं आता हूँ. सुलिये, मैं आता में पुरूड़ू. क्या बात है, देबदत? डॉक्टर शेकर को एक खतरनाक पिमाली ने जगट लिया है. उनकी जान खत्रे में. क्या बोल रहे हो? आपका अंदर जाना ठीक नहीं. क्यों? उन्हें डिफ्टेरिय का इंफेक्शन लग चुका है. आपको भी लग सकता है. लेकिन उन्हें, ये बीमारी लागी कैसे? एक बच्चे के टिफ्टेरे का इलाज कर रहे थे. उन्होंने बच्चे को तो बचा लिया, मगर, मगर कुद? डॉक्टर, जल्दी अंदर आईए. देबदत, शेकर को कुछ होगा तो नहीं. आप आरहंग दिए. आप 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 आप. आहुआए हाँण प्टेर से वांग हो सी कि बुलक़रो है। यझ אבל सब जयने यजा आ. कर दो यडिए से ताहने लुब है। खखख़ खोची में प्याशना जाद रेता इनने लख प्यादर प्यादिन भंप्यादी जादी ए जाद। अजिस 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 में आपक खबूऋ अब बूशानी ए ए ए ए इ ए ए कर दो कर दो कि दो किकी। कि दो वखे दो अन्ती बंती कि झा जम रघगर कि कि कितना जादत कि एधनय स्तु belki कि एधन बंसे चित बंती झाल प्रतिनी धित्व करूँ तुम तुम सुन रही हो ने सुनिया? झाल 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 झाल